कि जब मुख्य मंत्री जी का ग्रह जिला तक जल जाता है जहरिली शराब में कितने गिरो पकड़े गए कितने तसकर पकड़े तनी हत्याएं हुई है आज तक कितने अपरादिया कितने हत्यारे पकड़े गए तो जो मुख्य मंत्री खुद भारत का समविधान मुख्य मंत्री नितीश कुमार जी को सूट करता है ये सब बाटने की राजनीती का नेत्रत हो आज तक मुख्य मंत्री नितीश कुमार जी करते आए हैं ऐसे में बिहारी हिंदू मुसल्मान के नाम पे बटे अगड़ा पिछड़ा के नाम पे बटे जैसे भी हो अगर बिहारी में आपस में अगर मदभेद होता है तो मुख्य मंत्री नितिश कुमार जी की राजनीती को यह सूट करता है पहली बार नहीं है भईया ऐसा कि राब नवमी के दोरान इस तरीके की घटनाएं घटी हों पर इन घटनाओं से सबक क्या लिया गया कोई सबक नहीं लिया गया पर परिणाम स्वरूप पिछले तीन देन चार देन से मेरा प्रदेश जल रहा और मुख्य मंत्री नितिश कुमार जी को इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता जो मुख्य मंत्री खुद दलित महा दलित पिछड़ा अती पिछड़ा अगड़ा पिछड़ा लव को श्कोरी कुर में चिंता इस बात की जादा बढ़ती है कि जब मुख्य मंत्री जी का ग्रह जिला तक जल जाता है जो मुख्य मंत्री अपने ग्रह जिले को सुरक्षित नहीं रख पाते हैं किस तरीके से नालंदा के बिहार शरीफ में यह घटना करे जो मुख्य मंत्री अपने ग्रह जिल समनने वाला नहीं है ये तो भाया एक राम नम्मी के दिन हुई घटना जिसका असर दो दिन चार दिन पांच दिन आप लोग को देखने को मिला पर जो रोज बिहार में हत्याएं हो रहे हैं जो रोज बिहार में अपरहन हो रहा है लूटमार हो रही है जहरीली शराब की पकड़े गए जितनी हत्याएं हुई आस तक कितने अपरादिया कितने हत्यारे पकड़े गए तो जो मुख्य मंत्री खुछ संरक्षन देते हों उनसे अब बिहार समलेगा नहीं और इसी लिए मामहीम राजपाल जी से भी मुलाकात करकर और कल एक पत्र के माध्यम से देश इंतजार हम लोग नहीं कर सकते हैं और इसलिए बिहार में अब राजपती साशन लागू कर देना चाहिए बहारत का समविधान भारत के समविधान में जो फेडरल स्ट्रक्शर है जो संग्य ढाचा है उसमें कई अधिकार जहां केंद सरकार के पास हैं वहीं कई अधिकार राज्य सरकार के पास हैं जिसमें लौ और पूर्टा राज्य सरकार का विशे है राज्य सरकार के अंतरकत आता है आपको जिसकी भी द्वारा की गई ये साज़िश लगती है आप उसकी गिरफतारी करेंगे की नहीं करेंगे और आपका इंटेलिजन्स क्या करता है भाया जब वो पत्थर इकटे किये जा रहे थे आपके इंटेलिजन्स को इस बात की जानकारी नहीं थी क्या ये इनकी नाकामी नहीं है एक दूसरे के उपर पल्ला जाड़ देनो और ये बोलना कि भाई ये इसकी साज़िश ये उसकी साज़िश साज़िश जिस किसी की भी हो कारवाई होनी चाहिए और ये कारवाई करने की जिम्मेदारी पूर्टा राज्य सरकार के और राज्य सरकार नहीं कर पाई इस घटना को नहीं रोक पाई ये नाकामी पूरी तरीके से राज्य सरकार पाई भाई अगर ये राज्य सरकार ऐसा मानती है तो ये पूरा अधिकार राज्य सरकार के पास है ना कि भाई तत्यों को सामने रखें बताएं अगर आपको लगता है कि ये भाज़पा की साज़श है तो कैसे रची गई ये साज़श और आपके मुख्य मंत्री के ग्रह मंत्री इ के पास है ना नितिश कुमार जी के आपके रहते वे साज़िश को रचा गया इस साज़िश को अंजाम दे दिया गया और उसके बावजूद आप कुछ नहीं कर पाए आपके ग्रह जिले को जला दिया गया तो यह नाकामी किसी है भईया जब यह दूसरों पर उंगली उठा है और जब यह कह रहे हैं कि इनकी साज़िश है तो आप अपनी नाकामी को आप दिखा रहे हैं कि आपके ग्रह मंत्री रहते वे भी अगर इस पूरी साज़िश को रचा गया और इस साज़िश को अंजाम दिया गया और अभी तक आपके पास कोई ऐसे तथ्थे नहीं है को बार-बार बोल रहें कि इन लोगों ने किया उन लोगों ने किया तो तत्य सामने दीजे पूरी एजनसीज हैं आपके पास इंटेलिजनस की सारी रिपोर्ट होगी आपके पास सिर्फ मौकिक बोल देना और एक दूसरे के उपर आरोप रते आरोप की राजनीती करते रहना तो जितनी हत्याएं हो रही है वो कौन कर रहा है जहरिली शराब के धंदे में भी क्या बाचपा के ही लोग है बताएए ना कौन क्या कर रहा है सिर्फ एक दूसरे के ऊपर आरोप रहते आरोप करके अपना पल्ला जार देने से